उन सब चुनौतियों पर जिनको पार करना आपको असंभव लग रहा है, उन पर आप विजयी हो जाएँगे।
यीशु नासरी के नाम से आज ये भाई बहन प्रभु अपने जीवन के हर एक कलेशों पर विजयी पाए।
सबको जय मसीह की। हम रांची, झारखंड रांची से बोल रहे हैं। मेरा नाम नीलिमा है। हमको कैंसर हो गया था और कीमो के बाद हमको बहुत गैस होता था और बहुत दर्द होता था, बिना इंजेक्शन का हम ठीक नहीं होते थे। फिर मैं Amrita masih और Pk ब्रदर से प्रेयर कराई तो अभी मैं ठीक हूँ। सबको बहुत बहुत ईश्वर को, परमेश्वर को बहुत बहुत धन्यवाद। और Amrita masih और Pk ब्रदर को भी बहुत बहुत धन्यवाद।
प्रेज़ the Lord. दोस्तों, हम आपका स्वागत करते हैं आज subah ki prathna में। और आज मैं आपसे बात करना चाहता हूं कि हमें से बहुत से भाई बहन हैं, जब वो अपने जीवन में कुछ समस्याओं को देखते हैं, कुछ चुनौतियों को देखते हैं, तो वे बहुत जल्द हार मान जाते हैं। परंतु आज शाम में मैं आपको उत्साहित करूंगा कि उन चुनौतियों को देखकर, उन समस्याओं को देखकर हार न माने, जल्दी से हार न माने। यदि आपने हार नहीं मानी तो आप उन चुनौतियों पर विजयी हो जाएंगे, आप उन समस्याओं पर विजयी हो जाएंगे, आप उस रुकावट पर, उस बाधा पर विजयी हो जाएंगे। बस आपको क्या करना है, आपको हार नहीं माननी है, आपको बने रहना है, आपको लड़ते रहना है, आपको चलते रहना है, आपको भरोसा रखना है। और जब आप इस प्रकार करेंगे तो निश्चय आप उन सब परिस्थितियों पर जो आज आपको बड़ी लग रही हैं, उन सब चुनौतियों पर जिनको पार करना आपको असंभव लग रहा है, उन पर आप विजयी हो जाएंगे। इसलिए जल्दी से हार न माने। हम लोग देखते हैं रूत के जीवन में, रूत के जीवन में एक बहुत बड़ा चैलेंज आया। पति मर गया, अपने घर वापस नहीं गई, अपने सास के साथ में रहने लगी। एक बहुत बड़ा चैलेंज जो उसके जीवन में है, लेकिन उस समय में उसने परमेश्वर पे भरोसा रखा और हार नहीं मानी। जब उसने परमेश्वर पे भरोसा रखा और हार नहीं मानी, वो चलती रही, परमेश्वर के पीछे चलती रही, काम करती रही, तब परमेश्वर ने उसे सही समय पर ऊंचा उठाया और उसको विजयी कर दिया। उसने उस चैलेंज पर, उस समस्या पर विजय को हासिल कर लिया और सब कुछ उसके जीवन में सही हो गया। आज सुबह में मैं आपको उत्साहित करना चाहूंगा कि इसी प्रकार से प्रभु आपके जीवन में भी करेगा यदि आपने उस पर भरोसा रखा और हार नहीं मानी। आपको हार नहीं माननी है। यीशु मसीह कुछ इसी प्रकार से कहते हैं, यूहन्ना रचित सुसमाचार उसका 16 अध्याय और 33 पद में, जहां पर कुछ इस प्रकार से लिखा है,
मैंने यह बात तुमसे इसलिए कही कि तुम्हें मुझसे शांति मिले। संसार में तुम्हें कलेश होता है, परंतु ढाढ़स बांधो, मैंने संसार को जीत लिया है। आमीन।
दोस्तों यहां पर प्रभु यीशु मसीह अपने चेलों से बात करते हुए कहते हैं कि मैंने तुम्हें ये बातें इसलिए कही ताकि तुम्हें शांति मिले।
इस संसार में तुम्हें क्लेश होता है, इस संसार में तुम्हारे जीवन में दुख है, इस संसार में तुम्हारे जीवन में समस्याएँ हैं, चैलेंजेस हैं, संघर्ष है, परंतु ढाढ़स बांधो। तुम्हें ढाढ़स बांधने की जरूरत है। ढाढ़स बांधो क्योंकि मैंने इस संसार को जीत लिया है, क्योंकि मैंने इन सब परिस्थितियों पर विजय को हासिल कर लिया है, क्योंकि उस शैतान को मैंने हरा दिया है, उस पर मैंने विजय प्राप्त की है, उस मृत्यु पर मैंने विजय को प्राप्त कर ली है, उस पाप पर मैंने विजय को प्राप्त कर ली है, उन समस्याओं पर मैंने विजय को प्राप्त कर ली है। इसलिए अब तुम्हें ढाढ़स बांधना है, तुम्हें ढाढ़स बांधना है, तुम्हें हार नहीं माननी है, तुम्हें निराश नहीं होना है, बल्कि क्या करना है, मुझ पर भरोसा रखना है, क्योंकि मैंने इन सारे संसार पर विजय को प्राप्त की है। तो जब मैंने विजय को प्राप्त की है तो मैं तुम्हें भी विजयी दूंगा, तुम्हें भी विजयी करूंगा। इसलिए परमेश्वर कहता है कि शीघ्र शांति का परमेश्वर उस दुष्ट शैतान को तुम्हारे पैरों के नीचे कुचलवा देगा, क्योंकि वो तुम्हें भी विजयी करेगा, तुम्हें भी विजय करेगा उस हर एक परिस्थिति पर, उस चैलेंज पर, उस संघर्ष पर, उस दुष्ट शैतान पर, उस पाप पर, हर एक बात पर जो आज आपके जीवन में रुकावट बाधा बनकर खड़ी है, उस एडिक्शन पर प्रभु आपको विजय करेगा। बस आपको क्या करना है, आपको हार नहीं माननी है, आपको प्रभु पर भरोसा रखना है और उसके पीछे चलते रहना है। वो आपके जीवन में काम करेगा और आपको विजयी करेगा। सो प्रभु आपको इस वचन के द्वारा बहुत से आशीष दे। आमीन।
लगातार प्रार्थना में शामिल होने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।
आइए मिलकर हम प्रार्थना करें। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद करते हैं पिता, हम आपका आदर करते हैं सुंदर सी सुबह के लिए जो आपने हम सबको दिखाई। और हमारे साथ जितने भी भाई बहन इस प्रार्थना में शामिल हैं प्रभु यीशु आप उनके लाइफ में काम कीजिए प्रभु जी, क्योंकि वो आपसे प्यार करते हैं और आपकी संगति में है यीशु। इसलिए प्रभु यीशु आज आपके अद्भुत कार्य इन भाई बहनों की लाइफ में, इनके फैमिली में, इनके बच्चों की लाइफ में, इनके काम करने वाले क्षेत्र में प्रभु तेरे कार्य होने पाए परमेश्वर पिता। प्यारे प्रभु धन्यवादी है इस बात के लिए कि आपने रात भर अपने पंखों की आड़ में हम सबको सुरक्षित रखा और ये नया दिन दिखाया प्रभु कि इस नए दिन को परमेश्वर प्रभु हम तेरी उपस्थिति में रहकर प्रभु तेरी प्रेजेंस में रहकर प्रभु तुझसे प्रभु पॉजिटिव बातों को लेकर प्रभु इस पूरे दिन की शुरुआत कर सके। मैं धन्यवाद करती हूँ, वो पॉजिटिविटी प्रभु हमें आपके वचन से मिलती है, वो सामर्थ, वो एनर्जी, वो पावर प्रभु हमें आपके वचन से मिलता है। मैं धन्यवाद करती हूँ प्रभु, आपके वचन का आदर करती हूँ पिता, आपके वचन को ऑनर करते परमेश्वर पिता, आपका वचन आदर के योग्य है। आज जितने लोगों ने आपके वचन को बड़े ध्यान से सुना प्रभु यीशु, उनके लाइफ में प्रभु आज जो भी प्रॉब्लम्स हैं यीशु के नाम से उन प्रॉब्लम्स हम कहते हैं इन भाई बहनों के जीवन को छोड़कर जाओ यीशु के नाम से। प्रभु धन्यवादी हैं क्योंकि आप शांति के परमेश्वर हैं। इस समय जितने भाई बहन मन में अशांत हैं, उनके परिवार में अशांति है या फिर प्रभु इनके मन हमेशा अशांत रहते हैं, यीशु मसीह प्रभु आप इनके मनों में अपनी शांति दे, क्योंकि आप शांति के राजकुमार हैं। इस समय प्रभु आपके इंटरनल पीस को ये महसूस करे प्रभु, ये अपने दिलो दिमाग में परमेश्वर आपकी शांति को महसूस करे प्रभु यीशु। थैंक यू फादर, धन्यवाद प्रभु यीशु मसीह। यदि आज ये कलेशों में है पिता, परेशानियों में प्रभु, जब कलेशों से होकर गुजर रहे हैं, फैमिली में कलेश है, अन्य जगहों में कलेश है प्रभु, बहुत सारा कलेश जैसा माहौल प्रभु इनके फैमिली में, इनके अन्य जगहों पर बना हुआ है प्रभु, अपने लाइफ में इस कलेश का सामना ये कर रहे हैं प्रभु। तेरा वचन कहता है प्रभु कि तूने अपने लोगों को विजयी किया है परमेश्वर पिता। यीशु नासरी के नाम से आज ये भाई बहन प्रभु अपने जीवन के हर एक कलेशों पर विजयी पाए मेरे पिता परमेश्वर। थैंक यू फादर. तूने कहा है तुम जयवंत से भी बढ़कर हो प्रभु, तूने हमें विजयी किया है क्योंकि हम विजयी राजा की संतान हैं प्रभु। तूने जैसे संसार पर विजय पाया, उसी प्रकार प्रभु तूने हमारे अंदर भी वही कैरेक्टर दिया है, एक विजेता का कैरेक्टर प्रभु तूने हमारे अंदर दिया है प्रभु। Because we all son and daughter of your Lord Father, हम आपके बेटे और बेटियां, इसलिए प्रभु जो गुण आपके वो गुण प्रभु हमारे अंदर भी है पिता यीशु। मैं प्रार्थना करती हूँ हर एक भाई बहन पिता परमेश्वर प्रभु आपके इस गुण को अपने जीवन में प्रभु, अ, कार्य होते हुए देखने पाए परमेश्वर पिता। प्यारे प्रभु धन्यवाद करती हूँ प्यारे प्रभु यीशु मसीह। प्यारे प्रभु ये अपने प्रभु लड़ाई झगड़ों पर विजय पाएं, अपने गुस्से पर ये विजय पाएं, अपनी जेलसी पर जो ईर्ष्या और जलन की भावना है, गलत विचार हैं, यीशु मसीह उनके ऊपर ये विजय पाएं, एडिक्शन के ऊपर ये विजय पाएं, बुरी लतों के ऊपर ये विजय पाएं, हर प्रकार की प्रभु जो बुरी अभिलाषाएं उत्पन्न होती हैं दुष्ट के द्वारा प्रभु यीशु नासरी के नाम से ये उन बुरी अभिलाषाओं के ऊपर विजय पाने पाए पिता। आज जितने भी दुष्ट आत्मा से ग्रसित हैं यीशु के नाम से उन दुष्ट आत्माओं से कहते हैं इनके जीवनों से, इनके परिवारों से निकल कर जाओ in the name of Jesus. धन्यवाद करते परमेश्वर पिता, हम प्रभु धन्यवादी हैं। आज जितने भी लोग बीमारी की अवस्था पर हैं प्रभु यीशु नासरी के नाम पर ये अपनी बीमारियों पर विजय पाएं। आज हर एक बीमारी से, हर एक दर्द से, हर एक तकलीफ, हर एक चोट से हम कहते हैं इनके शरीर से जाओ यीशु के नाम से, जड़ से हर एक बीमारी खत्म हो यीशु के नाम से। प्रभु हम हर एक बीमारी को श्राप देते हैं और नष्ट होने की आज्ञा देते हैं यीशु के नाम से। इनके शरीर को भला चंगा होने की आज्ञा देते हैं, सर के बालों से लेकर पैर के नाखूनों तक प्रभु इनके सेंस ऑर्गन, स्किन, इनकी स्किन, इनके हड्डियां, मांसपेशियां, अंदरूनी हर एक अंग यीशु नासरी के नाम से प्रॉपर काम करें, चंगे हो यीशु के नाम से। धन्यवाद पिता, आपने चंगा किया। आज प्रभु आज की सुबह में जहां कहीं आपके लोग जाएं, आपकी सुरक्षा इनके साथ में, इनके बच्चों के साथ में हो। जो बच्चे स्टडी में कमजोर हैं यीशु नासरी के नाम से उन बच्चों को बुद्धि, समझ और ज्ञान दे प्रभु कि वो स्टडी में बहुत अच्छे हों। जितने लोग कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं प्रभु खुदावंद मैं प्रार्थना करती हूँ कि प्रभु अच्छा एग्जाम देकर प्रभु वो उस पर विजय हो सके मेरे पिता। एक अच्छा पोस्ट प्रभु आप इन्हें दे प्रभु, हायर एंड हायर पोस्ट पर प्रभु तेरे ये बेटे और बेटियां जो मेहनत और परिश्रम कर रहे हैं पिता ये नियुक्त होने पाए पिता। प्यारे परमेश्वर मैं प्रार्थना करती हूँ पिता आपके लोग प्रॉस्पर होने पाए पिता, आपके लोग समृद्ध होने पाए पिता। कोई भी भली वस्तु प्रभु आपके लोगों से छिपी नहीं रहेगी, आपने ये वचन में कहा है पिता। यीशु नासरी के नाम से इनकी सारी जरूरतें प्रभु तेरी महिमा में धन से पूरी हो गई है प्रभु, हम धन्यवाद करते हैं। हर एक कर्जे के ऊपर आप इन्हें विजय दें, फाइनेंशियल प्रॉब्लम्स के ऊपर आप इन्हें विजय दें। धन्यवाद करते पिता, आपने ऐसा ही किया है क्योंकि आपने कहा है ढाढ़स बांधो क्योंकि मैंने संसार को जीत लिया है। प्रभु आपने जीत लिया है प्रभु, आपके बेटे बेटियां भी प्रभु विजेता हैं और वो हर एक परिस्थिति पे विजय पा रहे हैं। मैं धन्यवाद करती हूँ पिता। प्यारे प्रभु, जो मेंटली डिस्टर्ब है, मेंटली स्ट्रेस में है प्रभु पिता, बहुत ही ज्यादा बेचैन और व्याकुल है, अकेला रहना उन्हें पसंद है, अकेलेपन में यीशु नासरी के नाम से ये बातें इन्हें छोड़कर चली जाएं पिता। धन्यवाद, आज के दिन में इनकी सहायता करें, मदद करें, इनके संग संग चले, इनके कामों को सफल करें, इनके लिए योजनाओं को तैयार करें और इनकी कमाई पर बरकत आशीष दे। जितने भाई बहनों का आज जन्मदिन है उन्हें दीर्घ आयु दे, उनके सपनों को पूरा करें पिता प्रभु। जैसे पिता परमेश्वर प्रभु जी वो आत्मिक उन्नति कर रहे हैं, उसी प्रकार प्रभु सब बातों पर उन्नति करने पाए परमेश्वर पिता। धन्यवाद करते हैं, हर एक को तेरे नाम से आशीष देते हैं। हर एक विनती जो आपके लोगों ने बड़े ही विश्वास के साथ में प्रभु भेजी है खुदा, धन्यवाद। आपने हर एक जन की प्रार्थना को सुनकर उनके जीवन के उस क्षेत्र में जहां उन्हें प्रभु आपकी जरूरत है वहां पर आपने काम किया है। धन्यवाद करते हैं पिता। आपके लोग बढ़ रहे हैं वचन में, प्रार्थना में, संगति में, प्रभु आपके और क्लोज आ रहे हैं। धन्यवाद यीशु, क्योंकि आप अपने लोगों से प्यार करते हैं और आप उन्हें हर दिन अपने करीब बुलाते हैं पिता। धन्यवाद करते हैं, धन्यवाद के साथ प्रार्थना यीशु के नाम से मांगते हैं, सुने और ग्रहण करें। आमीन, आमीन और आमीन।